Hi guys, welcome to a brand new session of current affairs. हम लोग बात कर रहे हैं उनतीस नवंबर से 4 दिसंबर 2021 के मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉप 35 एमसीक्यूज की। हमारे दो चैनल्स हैं, पिनेकल और Frontier IAS, और अगर अभी तक आपने इन चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ ही साथ इस बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दो वेबसाइट्स हैं, S S C G L Pinnacle dot com और बलजीत ढाका डॉट कॉम, इन दोनों को विजिट करना बिल्कुल ना भूलिएगा। और ये सेशन दोनों चैनल्स पर सुबह चार बजे अवेलेबल हो जाता है। साथ ही साथ for daily videos, PDF and monthly magazine आप हमारे टेलीग्राम हैंडल्स Frontier IAS और S S C G L Pinnacle online को ज्वाइन जरूर करें। स्टार्ट करेंगे फर्स्ट क्वेश्चन। देखो, किस भारतीय को ट्विटर का नया सीईओ नियुक्त किया गया है? तो इसका सही जवाब था option number C, Parag Agrawal. Very important question. Next देखो, कमला देवी चट्टोपाध्याय एनआईएफ पुस्तक पुरस्कार 2021 किसने जीता है? तो इसका सही जवाब था option number C, Dinyar Patel. Next है, आईएमएफ के नए प्रथम उप प्रबंध निदेशक के रूप में किस भारतीय अमेरिकी को चुना गया है? तो इसका सही जवाब था option number B, Gita Gopinath. Next देखो, भारत सरकार ने किस देश के साथ विज्ञान और इंजीनियरिंग अनुसंधान में महिलाओं की भागीदारी वाइजर कार्यक्रम शुरू किया है? तो इसका सही जवाब था option number C, Germany. Next देखो, भारत औपचारिक रूप से किन देशों के साथ जी ट्वेंटी ट्रॉइका में शामिल हो गया है? तो इसका सही जवाब था ऑप्शन नंबर सी, इंडोनेशिया और इटली। नेक्स्ट है, विश्व एथलेटिक्स द्वारा किस भारतीय को विमेन ऑफ द ईयर के रूप में नामित किया गया है? तो इसका सही जवाब था option number C, Anju Bobby George. Next है, नीति आयोग की पहली बहुआयामी गरीबी सूचकांक एमपीआई रिपोर्ट के अनुसार कौन सा राज्य भारत में सबसे गरीब राज्य है? तो इसका सही जवाब था option number D, Bihar. Next है, वेतन दर सूचकांक डब्ल्यू आर आई की नई श्रृंखला में संशोधित आधार वर्ष क्या है? तो इसका सही जवाब था option number C, 2016। Again important question है। नेक्स्ट देखो, अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक पुलिस संगठन इंटरपोल के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका सही जवाब था option number B, Ahmed Nasser Al Raisi. Next देखो, मैगडेलेना एंडरसन किस देश की पहली महिला प्रधानमंत्री बनी है? तो इसका सही जवाब था option number B, Sweden. Next है, भारत पर्यटन विकास निगम आईटीडीसी के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका सही जवाब था option number D, Sambit Patra.
नेक्स्ट है, केंद्रीय आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय ने स्मार्ट सिटीज मिशन के कार्यान्वयन के लिए समय सीमा को डैश तक बढ़ा दिया है। तो सही जवाब था ऑप्शन नंबर बी, जून 2023। कमेंट सेक्शन में बताइए कि इसे कब शुरू किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, मोनालिसा मेहता को मिशन ओलंपिक सेल की नए सदस्य के रूप में नामित किया गया है, वह किस खेल से संबंधित है? तो सही जवाब था option number C, table tennis. Next देखो, शहरी नदियों के सतत प्रबंधन के लिए किस मंत्रालय ने रिवर सिटीज अलायंस लॉन्च किया है? तो सही जवाब था ऑप्शन नंबर डी, दोनों ए और बी, यानी जल शक्ति मंत्रालय और आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय। नेक्स्ट देखो, कॉलिंस डिक्शनरी द्वारा किस शब्द को वर्ष 2021 का शब्द चुना गया है? तो सही जवाब था ऑप्शन नंबर सी, एनएफटी। यहाँ आपको दो चीजें बतानी है। सबसे पहले एनएफटी की फुल फॉर्म क्या है? आपका दूसरा क्वेश्चन है कि 2020 के लिए किस शब्द को चुना गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर और सीमा शुल्क बोर्ड सीबीआईसी के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो सही जवाब था option number A, Vivek Johri. Next है, इटली में नाइट ऑफ पार्ट गुल्फा की मानद उपाधि के लिए चुने जाने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? तो सही जवाब था option number B, Sohan Roy. Next देखो, पेट्र फियाला को किस देश के नए प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त किया गया है? तो सही जवाब था ऑप्शन नंबर सी, चेक गणराज्य। नेक्स्ट है, विश्व पैरा पावर लिफ्टिंग चैंपियनशिप में पदक जीतने वाले भारत के पहले पावर लिफ्टर कौन बने हैं? तो सही जवाब था option number B, Paramjeet Kumar. Next देखो, किस राज्य ने अनुभवात्मक पर्यटन के लिए street that is sustainable, tangible, responsible, experiential, ethnic tourism परियोजना शुरू की है? तो सही जवाब था option number D, Kerala. Next देखो, मलेशियाई ओपन स्क्वॉश चैंपियनशिप किसने जीती है? तो सही जवाब था option number C, Saurav Ghosal. Next है, संजीव कौशल किस राज्य के नए मुख्य सचिव बने हैं? तो सही जवाब था option number B, Haryana. Next देखो, ब्रिक्स फिल्म महोत्सव के छठे संस्करण में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता पुरुष का पुरस्कार किसने जीता है? तो सही जवाब था option number D, Dhanush. Next question देखो, भारतीय पर्वतारोहण फाउंडेशन आईएमएफ की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? तो सही जवाब था option number B, Harshwanti Bisht. Next है, संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा किस देश को सबसे कम विकसित देश एलडीसी श्रेणी से विकासशील देश समूह में अपग्रेड किया गया है? तो सही जवाब था ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त सभी, यानी बांग्लादेश, नेपाल और लाओस। नेक्स्ट देखो, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने प्रसिद्ध मिंटो हॉल का नाम बदलकर भाजपा के संस्थापक सदस्य स्वर्गीय कुशाभाऊ ठाकरे के नाम पर रखने की घोषणा की है? तो सही जवाब था option number B, Madhya Pradesh.
नेक्स्ट देखो, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने micro finance incentive and relief scheme 2021 शुरू की है? तो सही जवाब था option number C, Assam. Next है, निम्नलिखित में से कौन सा देश दुनिया का सबसे नया गणराज्य बन गया है? तो सही जवाब था option number B, Barbados. Next है 2017-19 की अवधि के लिए डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो सही जवाब था option number B, Praveen Rao. Next है, निम्नलिखित में से कौन आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग ईडब्ल्यूएस आरक्षण के मानदंडों की समीक्षा के लिए गठित नई समिति का सदस्य है? तो इसका सही जवाब था ऑप्शन नंबर डी, ये सभी, यानी अजय भूषण पांडे, वी के मल्होत्रा और संजीव सान्याल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, कर्नाटक के मुख्यमंत्री द्वारा किस खिलाड़ी ने राज्योत्सव पुरस्कार जीता है? तो सही जवाब था option number C, Rohan Bopanna. Next देखो, किस राज्य ने महिलाओं के लिए बैक टू वर्क योजना शुरू की है? तो सही जवाब था option number A, Rajasthan. Again important question है। नेक्स्ट देखो, किस पूर्वोत्तर राज्य ने हाल ही में निपुण भारत मिशन शुरू किया है? तो सही जवाब था option number D, Nagaland. Next है, ईआईयू के world wide cost of living index 2021 के अनुसार कौन सा शहर दुनिया का सबसे महंगा शहर बन गया है? तो सही जवाब था option number B, Tel Aviv. Last question देखो, भारत सरकार ने किसके संरक्षण के लिए स्पेल योजना शुरू की है? तो इसका सही जवाब था ऑप्शन नंबर ए, लुप्त प्राय भाषाएं। कमेंट्स में बताइए कि स्पेल की फुल फॉर्म क्या है। बात कर लेते हैं इस वीक के कुछ इंपॉर्टेंट डेज की। तो अंतर्राष्ट्रीय अंगदान दिवस 27 नवंबर, विश्व एड्स दिवस 1 दिसंबर, इस वर्ष की थीम थी एंड इनइक्वालिटीज एंड एड्स। राष्ट्रीय प्रदूषण नियंत्रण दिवस 2 दिसंबर, सीमा सुरक्षा बल का स्थापना दिवस 1 दिसंबर, अंतर्राष्ट्रीय विकलांग दिवस 3 दिसंबर, राष्ट्रीय नौसेना दिवस 4 दिसंबर। बात कर लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट बुक्स एंड ऑथर्स की। Contested lands, India, China and the boundary dispute, Maroof Raza. Democracy, politics and governance, A Suryaprakash, Bibi's got game, Bianca Andreescu. और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ ही साथ बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दोनों वेबसाइट्स और टेलीग्राम हैंडल्स को ज्वाइन जरूर करना है। Thank you so much.